Hello everyone, welcome to my channel wangxian my world. चलो lovestory of werewolf and vampire wangxianff के पार्ट फिफ्टीन को स्टार्ट करते हैं। दो दिन तक wangji वहीं पर बेसुध सा था। उसे विश्वास न, उसे विश्वास था कि विंग वापस आएगा, वो मरा नहीं है, पर विंग मर चुका था, वो वापस नहीं आएगा। उधर शुयांग ने दोनों बेबीज़ को संभाला और साथ में wangji को भी संभाला था। तभी लैन क्लैन के कुछ लोग नाइट लेयर सिटी में आते हैं, wangji और उसके बच्चों को लेकर चले जाते हैं। शुयांग ने उनको रोकने की बहुत कोशिश की थी, पर उन लोगों ने शुयांग को भी जख्मी कर दिया था। लैन सेक्ट पहुंचकर wangji को लैन चिरन ने तैंतीस एल्डर्स को मारने की सज़ा दी। उसकी पीठ पर तैंतीस मोटे-मोटे बेतें पड़ती हैं। वे बेतें इतनी तेज़ी से लग रही थी कि आदमी की खाल तक छिलकर बाहर आ जाए। wangji की पूरी पीठ खून से लहूलुहान हो चुकी थी। जैसे ही wangji को तैंतीसवीं बेत लगने वाली थी, तभी शिचैन वहां पर आ जाता है, बेंत मारने से मना करता है और आदेश देता है कि wangji को जिंगशी लेकर चलो और लैन हीलर को तुरंत बुलाओ। सारे सर्वेंट wangji को लेकर जिंगशी चले जाते हैं। वैद्य भी wangji की चोटों को साफ करता है, दवाइयाँ लगाता है और कुछ दवाइयाँ खाने को भी देता है और शिचैन से कहता है कि wangji के छः से आठ महीने तक आराम करना पड़ेगा, आपको इनका विशेष ख्याल रखना पड़ेगा। और यह कहकर वैद्य वहाँ से चला गया। wangji को अब होश आने लगा था। wangji अपने ब्रदर से कहता है कि ब्रदर, मैंने विंग को खो दिया और मैंने अपना अनबोर्न बेबी भी खो दिया। ब्रदर युवान और अयुवान कहाँ हैं? शिचैन कहता है दोनों बेबीज साइड, साइड के पालने पर ही हैं। शुयांग मुझे दे दिया जब वो जख्मी था। wangji, मुझे अंकल से ये उम्मीद नहीं थी कि वे विंग से इतनी नफरत करते हैं। wangji अब रिकवर होने लगा था। वो अपना सारा टाइम अपने दोनों बेबीज़ के साथ स्पेंड करता था। छः महीने बाद wangji पूरा रिकवर हो गया था। वो अक्सर नाइटलेयर सिटी के आसपास जाता, वहाँ के, वहाँ जाकर वो विंग की सोल को बुलाने की कोशिश करता था, पर एक भी बार विंग की सोल ने wangji की wangji का रिस्पॉन्ड नहीं किया। एक दिन wangji उस खाई के बॉटम में जाए ताकि जब वेई वुशियान उस खाई खाई पर गिरा था तो उसकी बॉडी wangji को मिले। पर wangji को विंग की बॉडी तो नहीं मिली, केवल उसकी फ्लूट और चैन, उसकी फ्लूट चैनचिंग और उसकी स्वॉर्ड सुबियान मिली थी। wangji उन दोनों को लेकर क्लाउड रिसेस आ जाता है। चिरैन को भी अपनी गलती का अब एहसास होने लगा था। उसने कई बार wangji से माफ़ी भी मांगी थी, पर wangji ने बिल्कुल भी माफ़ नहीं किया। और करे भी क्यों और किस हक से? जिस आदमी की वजह से wangji की पूरी लाइफ बर्बाद हो गई, उसने अपना अपना स्पाउस खो दिया, अपना अनबॉर्न बेबी भी खो दिया, उस उसके ट्विंस बेबी ने अपनी मदर को खो दिया। ऐसे आदमी को wangji कैसे माफ़ करें? कभी कभार wangji और शिचैन अंकल से बात कर लिया करते थे। शिचैन तो अंकल से अंकल के इस घटिया काम के कारण उनसे बहुत नाराज़ था, पर wangji ने अपने बेबीज को चिरैन से मिलने से नहीं रोका। बेबीज का ध्यान कभी कभार अब अंकल चिरैन भी रखा करते थे, कभी शिचैन भी रखते जब wangji सेक्ट के काम से बाहर जाता था। ऐसे ही समय बीतने लगता है। युआन और आयुआन बड़े होने लगते हैं। दोनों चार साल के हो चुके थे। दोनों स्कूल जाते थे। वहाँ पढ़ते दोनों के बहुत सारे दोस्त भी बन गए थे। सभी साथ में पढ़ते लिखते खेलते। एक दिन सभी बच्चे एक नाइट हंट में जाते हैं, जहाँ उनको एक फीमेल डीमन को मारना था। उस डीमन ने सभी बच्चों पर हमला किया। तभी wangji वहाँ पर बच्चों को खोजता हुआ आ जाता है और उस लेडी डीमन को अपनी पावर से मार देता है। wangji अपने दोनों बच्चों और बाकी के सोल्जर्स को लेकर घर आ जाता है। वहीं दूसरी तरफ जब वेई वुशियान नाइटलेस सिटी की खाई में गिरा था तो उसकी जान एक मुशन्यू नाम के एक आदमी ने बचाई थी, जो वहाँ किसी जड़ी बूटी की तलाश में गया था। वो विंग को ठीक करता है। मुशन्यू को अपनी ज़िंदगी से नफरत हो गई थी, क्योंकि लोगों का हर बार उसे ताना मारना और वह और बर्दाश्त नहीं कर सका। उसने मरने का फैसला किया था, पर जब उसे विंग में जख्मी हालत में मिला तो उसे विंग को बचाने का मन किया और उसने उसने विंग को बचाने के लिए अपनी बॉडी का सेक्रीफाइस किया। इस पार्ट को मैं यहीं पर फिनिश करती हूँ। I hope आपको ये पार्ट पसंद आए। अगर ये पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।